नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं Coffee With Sumeet Jain। दोस्तों, आपने मेरी कल एक वीडियो देखी होगी पंचोली जी के साथ, रविंद्र पंचोली जी। वो इतनी सटीक उनकी प्रेडिक्शंस होती हैं कि मैं दंग रह जाता हूँ कि भाई इनकी समझ है, एक्सपीरियंस है लाइफ का, या अ, वो ज्योतिष है क्या? तो मुझे तो हमेशा हैरानी होती है, मैं जब भी आता हूँ बहुत कुछ सीखने को मिलता है। दोस्तों, उन्होंने कल क्या प्रेडिक्ट किया था कि अब हमारी जो इकोनॉमी है वो और तेज़ी से ऊपर बढ़ेगी, जबकि दुनिया बोल रही थी सारी दुनिया रिसेशन में है, हम शायद थोड़ी सी स्पीड हमारी स्लो होगी, but he was very clear कि अब हमारी इकोनॉमी राइज करेगी। आज चलिए हम Black and White बात करते हैं कुछ फैक्ट्स के ऊपर, इंडियन इकोनॉमी के ऊपर और जो आसपास की कंट्रीज हैं स्पेशली चाइना, इनकी इकोनॉमी का क्या हाल है। दोस्तों, सबसे पहले आपको मालूम है कुछ महीने पहले एक अनाउंसमेंट हुई थी, जेपी मॉर्गन बहुत बड़ा बैंक है, कि अब हम BHARAT के जो बॉन्ड्स हैं वो हम एक्सेप्ट करेंगे और BHARAT, अ, इंटरनेशनल मार्केट से, बॉन्ड मार्केट से पैसा उठा सकता है। अ, अनुमान लगाया जा रहा है अगले दो सालों में 300 से लेके 500 बिलियन डॉलर हमारे देश में इन्वेस्टमेंट्स आ सकती हैं। उससे हमारी इकोनॉमी को और बूस्ट मिलेगा और जॉब्स क्रिएट होंगी यहाँ पर। जब इतना पैसा बॉन्ड के ऊपर अवेलेबल होगा तो आप देखेंगे जो डेवलपमेंट है कंट्री के अंदर वो भी और तेज़ी से बढ़नी शुरू हो जाएगी। मैं क्यों दावे से बोल सकता हूँ? क्योंकि जब चाइना का मैं मॉडल देखता हूँ, चाइना में यहाँ पर 20-22 साल से मैं आ रहा हूँ और अब तो 10-12 साल से मैं यहीं रहता हूँ। और मैंने इनकी तरक्की देखी है। जब बॉन्ड मार्केट से इन्होंने पैसा उठाया, आज ये बॉन्ड मार्केट का पैसा वापस नहीं कर पा रहे। आपने कई बार सुना होगा, जैसे एवरग्रैंड है, कंट्री गार्डन है, बड़े-बड़े इनकी जो उद्योगपति हैं वो पैसा वापस नहीं कर पा रहे। ये बैंक्स का पैसा नहीं है, ये बॉन्ड मार्केट का पैसा है जो इन्होंने उठाया था, लेकिन आज वापस नहीं कर पा रहे। क्यों? साइज इतना बड़ा हो गया, ये सस्टेन नहीं कर पाए और वो वाली मार्केट वो BHARAT के लिए खुल गई है। अब आपको मालूम है कि जो हमारा गुजरात है, गुजरात में जो एक वो सिटी बनाई हुई है जिसके अंदर इंटरनेशनल बैंक्स, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस सभी ने आकर वहाँ पे ऑफिसेस खोले हुए हैं। क्यों? उन्हें BHARAT की ग्रोथ स्टोरी दिखती है। उन्हें पता है कि अगर आज हम यहाँ पैसा लगाएंगे, हमारा पैसा मल्टीप्लाई होकर हमें वापस मिलेगा। स्टॉक मार्केट है, उसके अंदर बूम है। और जैसे ही ये स्टेट इलेक्शंस हमारे ख़त्म हुए, Modi जी वहाँ पर 4 में से 3 स्टेट्स में जीते हैं, स्टॉक मार्केट और ऊपर चली गई। और यही चीज़ है जो रविंद्र पंचोली जी ने इलेक्शन वाले दिन ही प्रेडिक्ट कर दिया था, this is going to be a boom. अगर पैसे बनाने हैं BHARAT की स्टॉक मार्केट में पैसे लगाइए। अब जो एक और न्यूज़ आई कि जो Global Capability Centers होते हैं, जहाँ पर स्टडीज़ कराई जाती हैं, कोर्सेज कराए जाते हैं, 20% दुनिया के जो बढ़िया कंपनीज हैं, 2000 जो टॉप की कंपनीज हैं, उनमें से 20% ऑलरेडी Bharat में एस्टेब्लिश अपने आप को कर चुके हैं। उन्होंने अपना ग्लोबल कैपेबिलिटी सेंटर यहाँ पर क्रिएट कर लिया है। वो यहाँ पर, अ, प्रोडक्ट्स को डेवलप करेंगे, आर एन डी करेंगे, प्रोडक्ट्स को बनाएंगे भी। आप सोचिए कि जो मैंने ग्रोथ चाइना में देखी थी 20-25 साल पहले, कि यहाँ पर भी पैसा मिला ग्लोबल मार्केट से। ग्लोबल मार्केट की जो बड़ी कंपनीज हैं, जो Forbes की कंपनीज होती है, 500 कंपनीज, 2000 कंपनीज, वो सारी चाइना में उन्होंने एस्टेब्लिश किया। आज वो चाइना से भागते जा रहे हैं और Bharat में एस्टेब्लिश करते जा रहे हैं। दोस्तों, आपको मालूम है जो फॉरेन डायरेक्ट investment है, ये बहुत बड़ा रोल होता है एक इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए। चाइना के अंदर एफडीआई Negative में चला गया। इसका मतलब है कि जो पैसा बाहर से चाइना में आता था वो कम हो गया और जो चाइना से बाहर जा रहा है वो इंक्रीज हो रहा है, माइनस में आया पहली बार। इसका मतलब क्या हुआ, जो फॉरेन की कंपनीज यहाँ पर पहले एस्टेब्लिश किया था, एक एक करके वो अपनी दुकानें बंद कर रही हैं और वो अपना पैसा लेकर वापस जा रहे हैं। मतलब कि they are running away from China. कहाँ जाएंगे? वियतनाम में गए थे वो, वियतनाम से तंग हो गए हैं। क्यों? वहाँ पर उन्हें लेबर नहीं मिल रही, लोकल कंजम्पशन नहीं है, छोटी सी कंट्री है, बहुत प्रॉब्लम्स हैं और चाइना का एक कंट्रोल है वियतनाम के अंदर बिजनेसेस के ऊपर। ये चाइना से दुखी होकर तो बाहर गए थे और वहाँ जाके फिर चाइना के स्यापे में फंस गए। अब ये सोच रहे हैं कि हमें उन कंट्रीज में जाना चाहिए जहाँ पर हमें विश्वास हो, चाइना का influence कम हो और इंग्लिश स्पीकिंग भी हो। Bharat वो सारी चीज़ों को फुलफिल करता जा रहा है। इसीलिए आपने देखा होगा Modi जी ने जितनी भी चाइनीज़ कंपनीज की इन्वेस्टमेंट्स थी बंद करी हुई हैं। BYD बहुत बड़ी कंपनी यहाँ पर इलेक्ट्रिक कार्स बनाती है, बसेस भी बनाती है। वो चाहते थे कि वो अपनी फैक्ट्री Bharat में लगाएं और उन्होंने अनाउंस भी किया कि हम 1 बिलियन, 2 बिलियन, 5 बिलियन जितने लगेंगे हम लगाने को तैयार हैं। Modi जी ने क्या बोला, अपने पैसे रख अपनी जेब में और दफा हो जाए यहाँ से, हमें तुम्हें तुम्हारी ज़रूरत नहीं है हमारे कंट्री के अंदर। ये Modi जी के वर्ड्स हैं। That means हमें तुम्हारे पैसे दिखाकर, जैसे तुम ये राहुल गांधी की फैमिली को खुश कर देते थे और वो तुम्हारे सामने लेट जाते थे, जाते थे, ये Bharat है Modi का, ये ऐसी चीज़ों में फंसने वाला नहीं है, हमने उनको नहीं आने दिया। और यही स्ट्रेंथ को देखते हुए जो बड़े-बड़े धुरंधर अपने आप को बोलते थे, टेस्ला आ गया ना Bharat में, पार्ट्स बनने शुरू हो गए हैं और गाड़ियां अगले साल से बननी शुरू हो जाएंगी और दुनिया की सबसे सस्ती गाड़ी टेस्ला की Bharat में ही बनने वाली है। That means हमने उसमें चाइना को भी बीट कर देना है। अब आते हैं हम लोग कि जो ग्रोथ स्टोरी है Bharat की, जो BHARAT की ग्रोथ स्टोरी है उसमें वो बोल रहे हैं कि जो हमारी ग्रोथ है बिजनेस की और की, वो 50-55% की दर से वो इंक्रीज होगी। और सबने बोलना शुरू कर दिया कि अगले 5-6 साल में हम तीसरी सबसे बड़ी इकॉनमी बनेंगे। झूठ बोलते हैं, ये बोल रहे हैं 2027 में, 2030 में, 2028 में बड़े नंबर आए हैं। मैं अपनी प्रेडिक्शन के हिसाब से, अपनी कैलकुलेशन के हिसाब से बोल सकता हूँ, नेक्स्ट ईयर वरना अर्ली ऑफ 2025 हम थर्ड लार्जेस्ट बन जाएंगे। क्यों? जो हमारे कंपटीशन में दो कंट्रीज हैं, जापान एंड जर्मनी, दोनों ही बहुत पास हैं हमारे नंबर्स के, और वो नीचे आ रहे हैं और हम उतनी ही तेज़ी से हमारे नंबर्स इंक्रीज हो रहे हैं। और जैसे ये सारी कैपेबिलिटीज़ BHARAT में शिफ्ट हो रही हैं, 20% आ चुके हैं। वो जो 20% का रिजल्ट है, जब वो देखेंगे कि भाई यहाँ पे तो दे आर मेकिंग मनी, यहाँ पे कंजम्पशन की मार्केट भी है, सामान बन भी सकता है और यहाँ से एक्सपोर्ट की भी कैपेबिलिटी है, तो बाकी जो 80% रह गए हैं वो भी जल्दी से यहाँ आएंगे, इससे पहले कि कहीं देर ना हो जाए। तो मेरी अपनी प्रेडिक्शन है 2024 एंड, नहीं तो 25 में third largest economy will be BHARAT। और हम गर्व से बोल सकते हैं इस चीज़ को। किसने किया? एक चाय वाले ने, जो सरकारी स्कूल में पढ़ा है, हार्वर्ड में नहीं पढ़ा, वो स्टैनफोर्ड में नहीं गया, वो ऑक्सफोर्ड में नहीं गया, सरकारी स्कूल में पढ़ के, क्योंकि उसको देश के बारे में मालूम था इसकी दिक्कतें क्या हैं, तकलीफ क्या है, ग्रोथ क्यों नहीं आ रही। उसने वहां से उसको उठाना शुरू किया। BHARAT आज शहरों में नहीं राइज कर रहा, वो गांव से राइज किया है, जिसके कारण शहर भी राइज कर रहे हैं, मेट्रोपॉलिटन भी राइज कर रही है और पूरा कंट्री राइज कर रहा है। अब आते हैं स्टॉक मार्केट पर। दोस्तों, 4 ट्रिलियन डॉलर की हमारी इकॉनमी है और हमारी स्टॉक मार्केट में जो वेल्थ है लोगों के हाथों में, आपकी जेब में, वो भी 4 ट्रिलियन डॉलर की है। आप समझते हैं इसका मतलब क्या है? जितनी जीडीपी, देखिए जितना पैसा पूरी कंट्री में है उतना अकेला स्टॉक मार्केट ने जनरेट कर दिया आपके लिए। और ये क्यों हुआ है? ये हुआ है एक ही रीज़न के कारण, SANATAN ECONOMICS। जो आप सनातन में क्या होता है कि हमने बचपन में हमने क्या किया, जब हम खाना खा, खाते थे, मेरी दादी खाना बनाती थी, शी यूज टू टेक एक रोटी गाय के लिए, एक गली में जो कुत्ते होते हैं उनके लिए, चिड़ियों के लिए ऊपर दाना डालना, उनको पानी देना, देना ताकि जो चिड़ियाँ ऊपर हैं वो उनको भी आ, खाना मिले। प्लस जब हम पहला वो जो बुरकी तोड़ते थे रोटी की, साथ में दाल लेते थे, सब्जी लेते थे, वो निकाल के साइड पे रखते थे चींटियों के लिए भी। दैट मीन्स हमने पूरा इकोसिस्टम का ध्यान रखा हुआ था। इसको बोलते हैं SANATAN ECONOMICS। और Modi जी ने क्या किया, 2014 में आकर उन्होंने बोला कि जो ग्रोथ है वो लास्ट पर्सन जो मेरी लाइन में लगा है, एक, 140 करोड़ लोगों में जो आखिरी आदमी खड़ा है, जिसको कोई पूछता भी नहीं है, एक वक्त का खाना भी शायद उसको मिलता नहीं है, मुझे उसका ध्यान रखना है। इसको बोलते हैं SANATAN ECONOMICS। इसलिए जो पॉलिसीज बनाई गई वो था सबका साथ, सबका विश्वास और सबका प्रयास ऑल्सो। यही है SANATAN ECONOMICS। और दूसरा था जो हमारा टेंपल, जो इकोनॉमिक्स है, जो हमारे त्यौहार हैं, उन्हें मनाना शुरू किया, मेक इन India शुरू किया, आत्मनिर्भर किया। इसके कारण हमारी जो कंपनीज हैं उसकी वैल्यू बढ़नी शुरू हुई, सेल्स बढ़नी शुरू हुई। पहले तो हर चीज़ चाइना से बन के आती थी, क्योंकि पप्पू चाइना में आकर देश को बेच गया था 2008 में, और इसी कारण जो हमारी Indian stocks market है वो भी छत से बाहर निकल रही है। और अभी तो शुरुआत है, अभी पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त। 2024 आने दीजिए, जब आप 24 में Modi जी को 400 प्लस पे जीत कर ले आए, आप उसके बाद देखना कोई भी दुनिया की ऐसी कंपनी नहीं रहेगी जो ये बोले कि मैं BHARAT में नहीं आना। प्रॉपर्टी के प्राइसेस BHARAT में बढ़ने वाले हैं, मेरे से आज लिखवा लीजिए, लेकिन उसके लिए 400 प्लस का नंबर Modi जी के लिए चाहिए। फिर ये SANATAN ECONOMICS काम करेगी। बॉन्ड मार्केट ऑलरेडी खुल चुकी है, स्टॉक मार्केट ऑलरेडी राइजिंग है, सारी जो ये 20% से ज़्यादा कंपनीज, 2000 लार्जेस्ट कंपनीज ऑफ वर्ल्ड, वो ऑलरेडी BHARAT में आ चुकी हैं। 80% को देर नहीं लगेगी, और जो यहाँ पर एस्टेब्लिश्ड कंपनीज ऑलरेडी हैं ये अब बिकनी शुरू होंगी BHARAT की। दैट मीन्स इनकी वैल्यूएशंस और बढ़ने वाली हैं। अब आप आते हैं, आ, BHARAT के ऊपर जो ग्रोथ स्टोरी है, इकोनॉमिक जो है। देखिए अब तो दुनिया ने बोलना शुरू कर दिया, when India rises the world rises. अब ये स्टेटमेंट से होता क्या है, एक मैसेज आता है फॉरेन इन्वेस्टर को कि भाई यही मार्केट है पैसे बनाने के लिए। इसीलिए जो Moody's है, जो रेटिंग्स देती हैं, उन्होंने BHARAT की जो रेटिंग है उसको इंक्रीज कर दिया। और China, super power of the world, उसकी credit outlook को Negative कर दिया है फर्स्ट टाइम। क्यों? उन्हें लगता है कि जो कंट्री की fiscal strength है वो इतनी नहीं रही, या इनको लगता है नंबर्स में ना कुछ गड़बड़ थी, और उन्होंने बोला कि यहाँ पर जो रिस्क है वो बढ़ना शुरू हो गया है investment का, पैसे वापस आएँगे नहीं आएँगे पता नहीं है। इसलिए भाइयों बहनों, पैसा लगाना है तो देख के लगाना, सोच समझ के लगाना। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये Moody's बोल रहा है। तो पता लगे शी जिनपिंग मुझे कल उठा के ले गया कि तुमने ऐसी चीज़ क्यों बोली है। तो शी जिनपिंग जी, ये मैं नहीं बोल रहा, ये Moody's बोल रहा है, आप उसकी गर्दन जाके पकड़िए। मैं तो सिर्फ जो पब्लिक डोमेन में चीज़ आई है मैं वो बोल रहा हूँ। और BHARAT की outlook, we are the rising star, we are now the window of growth to the world. ये फ़र्क है। और ये कब आया?
कहाँ तो हम फ्रेजाइल फाइव में कभी भी डूब सकते थे, जो पाकिस्तान का हाल आज है, हमारा यही हाल 2014 में था। और आज वी आर थिंकिंग कि एक साल के बाद, शायद डेढ़ साल के बाद we will be top three. पहले नंबर पे अमेरिका, दूसरे पे चाइना। और आप इमेजिन कर सकते हैं कि जापान, जर्मनी, यूके, ये इतने बड़े-बड़े कंट्रीज़ को हमने लात मार के पीछे कर दिया और जंप मारी है सीधा तीसरे नंबर पर। ये क्यों हुआ है? क्योंकि हमारा चाय वाला ज़मीन से जुड़ा हुआ है, इस धरती माँ से जुड़ा हुआ है, सनातन से जुड़ा हुआ है, हमारे देवी देवताओं से जुड़ा हुआ है और उसके लिए वो दिन रात काम भी कर रहा है। जितने हिंदू मंदिरों का उसने पुनर्निर्माण किया है, उसके रास्ते खोले हैं, कॉरिडोर्स बनाए हैं, किसके लिए? ताकि वहाँ पर लाखों लोग वहाँ जा सकें। उससे एक इकोनॉमी चलती है, एक इकोसिस्टम चलता है, जो मैंने आपको सनातन इकोनॉमिक्स के बारे में पहले बात करी है। आपको ये मालूम है कि गोवा के अंदर जो हमारा टूरिज्म का स्पॉट है, एक साल में सत्तर लोग, सत्तर लाख लोग वहाँ टूरिज्म के लिए जाते हैं साल के अंदर। और जो हमारा काशी विश्वनाथ है, अभी शुरू हुआ है, सात करोड़ लोग वहाँ ऑलरेडी जा चुके हैं। दैट मीन्स गोवा से टेन टाइम्स मोर। और अभी तो अयोध्या जी अभी तो शुरू नहीं हुआ। जिस दिन अयोध्या जी शुरू होगा उस दिन आपको पता लगेगा सनातन इकोनॉमिक्स होता क्या है। तो दोस्तों, इन चीज़ों को एंजॉय कीजिए, इनको शेयर भी कीजिए, एंजॉय कीजिए, गर्व से बोलिए सनातन धर्म इस धरती में से शुरू हुआ और यहीं पर रहेगा और हम हिंदू इस धरती के रियल ओनर्स हैं और ये आउटसाइडर्स इनको तो लात मार के बाहर निकालेंगे एक एक करके, जो इस धरती को अपनी धरती माँ नहीं बोलेगा। वंदे मातरम, भारत माता की जय। थैंक यू दोस्तों।
Hi there. If you liked the video, please don't forget to smash the like button, subscribe to our channel, and activate the bell icon so that you receive all notifications whenever we upload a new video. Thanks for watching.